Hello friends, welcome back to my channel. ये देखिए, ये लाल लाल और बहुत ही खूबसूरत से टमाटर हमारे पास हैं। इस पके पके टमाटर के हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी सी Recipe, जो कि है momos ki chutney. इसके लिए हमें पहले चाहिए ये ढेर सारे टमाटर। मेरे पास ये सात टमाटर हैं। और momos ki chutney बनाने के लिए हमें पहले क्या करना है, इन टमाटरों में बीच से कट लगाने हैं, ऐसे थोड़े थोड़े प्लस के साइज़ में हमें इसमें कट लगाने हैं। इस तरीके से मैं सारे टमाटरों पे कट लगा लूँगी, जिससे ये टमाटर बॉईल करते समय इसका छिलका उसके बाद हम अच्छे से निकाल सकें। तो देखिए, कट लगा लेते हैं। ये देखिए, इस तरीके से सारे टमाटर कट चुके हैं। अब हमें चाहिए रेड चिली। ये देखिए, ये हमारे पास तीखी वाली रेड चिली है। ये मैंने बारह से पंद्रह पीस लिए हुए हैं। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली आपको जैसा तीखा चाहिए इसे अच्छा तीखा होगा। तो एक पैन लेके हमें उसमें पहले पानी डालना है। पानी डालने के बाद हम उसमें अपने टमाटर डाल देंगे। ध्यान रहे कि टमाटर का जो नीचे वाला साइड है वो नीचे रहे और जो कट वाला साइड है वो ऊपर रहे, जिससे टमाटर अच्छे तरीके से पक जाएंगे बहुत ही जल्दी। इस तरीके से हम सारे टमाटर को डाल देंगे और ऊपर से हमें ये रेड चिली जो मैंने रखी है वो भी डाल देंगे। अगर आपके पास काश्मीरी रेड चिली है तो आप उसे भी इसमें डाल दें और इसे डिप करके हम इसे ढक के बॉईल कर लेंगे। तो इसे हम ढक देते हैं। ये देखिए, दस मिनट हमें इसे बॉईल करने के बाद हम इसे चेक करते हैं। ये देखिए, ये इसके जो छिलके हैं वो थोड़े-थोड़े बाहर निकल रहे हैं, मतलब ये अच्छे से बॉईल हो चुका है। तो हम इसका फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे साइड में रख लेंगे। साइड में रखने के बाद हमें क्या करना है, इसमें से पहले अपने टमाटर और रेड चिलीज़ को अलग करना है। ये हम एक प्लेट में निकाल लेंगे सारा, इसके पानी से अलग करके। इस तरीके से देखिए, अब हम टमाटर की जो छिलके होते हैं ये सारे धीरे-धीरे करके निकाल लेंगे। और ये ठंडी के मौसम में निकाल रही हूँ तो ये मुझे ज़्यादा गर्म नहीं लग रहा। अगर आपको लग रहा हो तो आप इसे ठंडा करके फिर निकालें। ये देखिए, यहाँ पे मैंने इसके छिलके निकाल लिए हैं टमाटर के, और ये अब हम डालेंगे इसे एक मिक्सर ग्राइंडर में। तो ये देखिए, यहाँ पे हम एक मिक्सी का जार ले लेते हैं और इसमें हम इन टमाटर और इस मिर्च को ट्रांसफ़र कर देंगे। फिर हमें इसमें डालना है लहसुन की कलियाँ। ये देखिए, हमारे पास छः सात लहसुन की कलियाँ हैं, इसे हम इसमें डाल देंगे। फिर हम इसमें डालेंगे अदरक। ये हमारे पास दो इंच अदरक था, इसे मैंने छोटा-छोटा कट कर लिया है, उसे भी हम इसमें डाल देंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे अपना सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स, जो कि thele vale और स्ट्रीट साइड वाले डालते हैं। तो चलिए इसमें हम डाल लेते हैं। वो है हमारा पत्ता गोभी। पत्ता गोभी को छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करके मैंने रखा हुआ है, वो हम इसमें डाल देते हैं।
फिर हमें इसमें ऐड करना है ये डंठल। ये धनिया के पत्ती की डंठल है, इससे इसका फ्लेवर और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। ये बहुत टेस्टी लगता है, अगर आपके पास हो तो इसे ज़रूर डालें। फिर हम इसे ढक के इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो चलिए इसे ग्राइंड कर लेते हैं। ये देखिए मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है। अच्छी तरीके से पूरा बारीक ग्राइंड करना है। इस तरीके से ग्राइंड कर लिया है। अब देखिए दूसरे साइड हम इसे थोड़ा सा कुक करेंगे, जिसके लिए कढ़ाई में मैंने यहाँ ऑयल डाल दिया है। ये वन टेबल स्पून ऑयल है। इसे डालने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा एक बारीक कटा हुआ लहसुन। ये देखिए ये वन टीस्पून लहसुन है। इसे हल्का सा फ्राई करके हम इसे गोल्डन कलर लाने तक हल्का सा भून लेंगे, जिससे इसका फ्लेवर अच्छी तरीके से इसमें आ जाए। ये देखिए इस तरीके से जब ये थोड़ा फ्राई हो चुका है तो हम इसमें अब अपने टमाटर का जो पेस्ट हमने बना के रखा था chutney के लिए वो इसमें डाल देंगे। इस तरीके से पूरा हमें इसमें डाल देना है और इसे चलाते हुए थोड़ा इसे भुनना है। इसे हमें मीडियम फ्लेम पे भुनना है। भुनते भुनते जब ये थोड़ा सा गाढ़ा होने लगे तो हमें इसमें ऐड करना है नमक। नमक हमें वन स्पून ऐड करना है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। इसे मिक्स करके थोड़ा सा हमें डाल के मिक्स कर लेना है। फिर हमें इसमें ऐड करना है चीनी। ये मैंने हाफ टी स्पून चीनी लिया है। थोड़ा सा इसका तीखा और नमक बैलेंस करने के लिए आपको अगर नहीं पसंद हो आप नहीं डालें तो ऐसे भी अच्छा लगता है। और ये chutney थोड़ी सी गाढ़ी हो जाएगी तो ये हमारी chutney रेडी हो जाएगी। ये देखिए बुनते हुए, ये देखिए इस तरीके से ये थोड़ी गाढ़ी लग रही है। अब इसमें पानी इसका जो है एब्जॉर्ब हो चुका है। तो ये हमारी टमाटर की chutney रेडी हो गई है। तो हम इसे निकाल लेते हैं। momos के साथ ये बहुत ही टेस्टी लगती है। आप एक बार इस तरीके से मेरी chutney को ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। Thank you for watching.